स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Princewood education में। आज के इस वीडियो में हम लोग आदिकाल के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले देख लेते हैं कि हिंदी साहित्य के इतिहास का काल विभाजन किस प्रकार किया गया है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल की पुस्तक हिंदी साहित्य का इतिहास, जो कि उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुई थी, के अनुसार हिंदी साहित्य को चार भागों में बांटा गया है। इसका टाइम पीरियड है विक्रम संवत 1050 से 1375 तक। आप दूसरा काल है भक्ति काल, जिसका टाइम पीरियड है विक्रम संवत 1375 से 1700। तीसरा काल है रीति काल, इसका टाइम पीरियड है विक्रम संवत 1700 से 1900 तक। इसके बाद चौथा काल आता है आधुनिक काल, इसका टाइम पीरियड है विक्रम संवत 1900 से लेकर अब तक। वीर गाथा काल को आदिकाल भी कहते हैं, भक्ति काल को पूर्व मध्य काल भी कहते हैं, रीति काल को उत्तर मध्य काल भी कहते हैं और आधुनिक काल को गद्य काल भी कहा जाता है। एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा कि विक्रम संवत और ईस्वी में सत्तावन वर्ष का अंतर होता है, यानी कि अगर 2023 चल रहा है तो विक्रम संवत 2080 होगा। अब स्टार्ट करते हैं सबसे पहला काल यानी कि आदिकाल। इसे वीर गाथा काल के नाम से भी जाना जाता है। आदिकाल का टाइम पीरियड विक्रम संवत 1050 से 1375 तक था। आदिकाल को भिन्न भिन्न साहित्यकारों ने भिन्न भिन्न नामों से पुकारा है। तो अब देख लेते हैं कि आदिकाल के विभिन्न नाम और उनका नामकरण करने वाले साहित्यकारों के नाम को देख लेते हैं। सबसे पहले है वीरगाथा काल। तो वीरगाथा काल इसको आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा कहा गया है। आदिकाल, इस काल को आदिकाल हजारी प्रसाद द्विवेदी जी द्वारा कहा गया है। चारण काल, इस काल को चारण काल जॉर्ज ए ग्रियर्सन द्वारा कहा गया है। संधिकाल व चारण काल, इस काल को संधिकाल व चारण काल रामकुमार वर्मा द्वारा कहा गया है। वीर काल, इस काल को वीर काल विश्वनाथ प्रसाद मिश्र द्वारा कहा गया है। आधार काल, इस काल को आधार काल सुमन राजे द्वारा कहा गया है। सिद्ध सामंत काल, इस काल को सिद्ध सामंत काल राहुल सांकृत्यायन द्वारा कहा गया है। इस काल को अंधकार काल कमल कुलश्रेष्ठ द्वारा कहा गया है। इस काल को बीज वपन काल यानी कि बीजक काल महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा कहा गया है। इस काल को आरंभिक काल या फिर शून्य काल डॉक्टर गणपति चंद्र शुक्ल द्वारा कहा गया है। इस काल को प्रारंभिक काल मिश्र बंधुओं द्वारा कहा गया है। इनमें कौन कौन से कवि थे? श्याम बिहारी मिश्र, सुखदेव बिहारी मिश्र और गणेश बिहारी मिश्र। इन तीनों को ही मिश्र बंधु कहा जाता है। इन सभी नामों में सर्वमान यानी कि सभी द्वारा स्वीकार किया गया नाम हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा दिया गया आदिकाल है।
आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इस काल को वीरगाथा काल इसलिए कहा है क्योंकि इस काल में वीर गाथाएँ ज़्यादा थीं, लेकिन इस काल में केवल वीर गाथाएँ ही नहीं थी, इसलिए सभी द्वारा जो स्वीकार किया गया नाम वो आदिकाल था, जो कि हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा दिया गया था। अब देख लेते हैं आदिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियों के बारे में। तो आदिकाल की प्रमुख विशेषताएं हैं आश्रयदाताओं की प्रशंसा, वीर रस के साथ साथ श्रृंगार रस का वर्णन, युद्धों के सुंदर और सजीव वर्णन, ऐतिहासिकता के संदर्भ में कल्पना की प्रचुरता, सामूहिक राष्ट्रीयता का अभाव, अप्रामाणिक रचनाएं और डिंगल पिंगल भाषा का प्रयोग। अब डिंगल और पिंगल के बारे में जान लेते हैं। डिंगल राजस्थानी की प्रमुख बोली मारवाड़ी का साहित्यिक रूप है। डिंगल को भाट भाषा भी कहते हैं। डिंगल का अर्थ होता है अनियमित या गवारू। डिंगल के प्रसिद्ध कवि हैं नरपति नाल और पृथ्वीराज। अब पिंगल के बारे में जान लेते हैं। पिंगल नामक एक भाषा शैली का जन्म पूर्वी राजस्थान में ब्रज क्षेत्रीय भाषा शैली के उपकरणों को ग्रहण करते हुए हुआ है। इस भाषा में चारण परंपरा के श्रेष्ठ साहित्य की रचना हुई है। पिंगल डिंगल की अपेक्षा अधिक परिमार्जित थी। एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा कि पिंगल और डिंगल दोनों ही शैलियों के नाम हैं, भाषाओं के नहीं। अब देख लेते हैं कि आदिकाल के प्रथम कवि कौन थे। तो भिन्न भिन्न साहित्यकारों ने भिन्न भिन्न कवियों को आदिकाल का प्रथम कवि कहा है। सरहपा को राहुल सांकृत्यायन के द्वारा आदिकाल का प्रथम कवि कहा गया है। पुष्य या फिर पुंड को शिव सिंह सेगर द्वारा प्रथम कवि कहा गया है इसका, लेकिन इनका कोई भी ग्रंथ नहीं मिलता है। विद्यापति को डॉक्टर बच्चन सिंह द्वारा आदिकाल का प्रथम कवि कहा गया है। कवि शालिभद्र सूरी को गणपति चंद्र गुप्त द्वारा आदिकाल का प्रथम कवि कहा गया है। चंद्रबरदाई को रामचंद्र शुक्ल द्वारा आदिकाल का प्रथम कवि कहा गया है। स्वयंभू को रामकुमार वर्मा द्वारा आदिकाल का प्रथम कवि कहा गया है। अब्दुल रहमान को हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा आदिकाल का प्रथम कवि कहा गया है। इन सभी कवियों में से सर्वमान यानी कि सभी द्वारा स्वीकार किया गया नाम सरहपा है, इसलिए सरहपा को ही आदिकाल का प्रथम कवि माना जाता है। अब आदिकाल के प्रमुख कवि एवं उनकी रचनाओं के बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं सरहपा। सरहपा के द्वारा लिखी गई रचना है दोहा कोश। सबरपा। सबरपा के द्वारा लिखी गई रचना है चर्यापद। डोम्बिपा। डोम्बिपा के द्वारा लिखी गई रचना है डोम्बी गीतिका और योगचर्या। स्वयंभू। स्वयंभू के द्वारा लिखी गई रचना है परमचर्यु। नरपति नाल्य। नरपति नाल्य द्वारा लिखी गई रचना है बिसलदेव रासो। बिसलदेव रासो प्रेम काव्य के साथ साथ गेय काव्य भी है।
चंदबरदाई। चंदबरदाई की रचना है पृथ्वीराज रासो। पृथ्वीराज रासो ब्रज भाषा में है। इसे ही हिंदी का प्रथम महाकाव्य कहा गया है, इसलिए चंदबरदाई को हिंदी का प्रथम महाकाव्यकार कहते हैं। जगनिक। जगनिक द्वारा लिखी गई रचना है परमार रासो। इसमें आल्हा खंड है, यानी कि इसमें आल्हा व उदल के युद्धों का वर्णन किया गया है। दलपति विजय। दलपति विजय की रचना है खुमाण रासो। ये डिंगल भाषा में है। इसमें चित्तौड़ के महाराज के युद्धों का वर्णन किया गया है। सारंगधर। सारंगधर की रचना है हमीर रासो। इसमें रणथंभौर के राजा की गौरव गाथा है। केदार भट्ट। केदार भट्ट की रचना है जयचंद्र प्रकाश। अब्दुल रहमान। अब्दुल रहमान की रचना है संदेश रासक। विजय सेन सूरी। विजय सेन सूरी की रचना है रेवंतगिरी रास। जिन धर्म सूरी। जिन धर्म सूरी की रचना है स्थूलभद्र रास। अमीर खुसरो। अमीर खुसरो की रचनाएं हैं पहेलियाँ, आसिका, खलिकबारी, हालते कन्हैया, मुकरियाँ। इन्हें खड़ी बोली का पहला कवि भी कहा जाता है। इनका जन्म पटियाली कासगंज में हुआ था। अब अगले कवि हैं विद्यापति। विद्यापति की रचनाएं हैं पदावली, कीर्तिलता, कीर्ति पताका। अब अगले कवि हैं नल्ल सिंह भाट। नल्ल सिंह भाट की रचना है विजयपाल रासो। अब देख लेते हैं कि आदिकाल के साहित्य को कितने भागों में बांटा गया है। तो आदिकाल के साहित्य को पांच भागों में बांटा गया है: सिद्ध साहित्य, नाथ साहित्य, जैन साहित्य, रासो साहित्य और लोक साहित्य। सिद्ध साहित्य में बौद्ध धर्म की रचनाएं मिलती हैं। इसकी भाषा अपभ्रंश है। राहुल सांकृत्यायन के अनुसार सिद्ध साहित्य 84 सिद्धों द्वारा लिखा गया है। इन चौरासी सिद्धों में सरहपा को राहुल सांकृत्यायन ने पहला सिद्ध माना है और सरहपा द्वारा लिखी गई रचना दोहा कोश है। नाथ साहित्य। नाथ साहित्य में नौ नाथों की बात की गई है। यहाँ सिद्ध परंपरा को छोड़कर एक नई परंपरा की शुरुआत की गई। नौ नाथों में प्रमुख गोरखनाथ हैं। इन नौ नाथों के द्वारा लिखे गए साहित्य को ही नाथ साहित्य कहा गया है। अब देख लेते हैं जैन साहित्य के बारे में। तो इसमें प्रमुख स्वयंभू जी हैं। इसमें जैन धर्म से संबंधित साहित्य आते हैं। अब देख लेते हैं रासो साहित्य के बारे में। तो रासो साहित्य राजस्थान से संबंधित रहा है। रासो साहित्य में वीरों की गाथाओं के साथ साथ राजाओं के प्रेम का भी वर्णन मिलता है। अब देख लेते हैं लोक साहित्य के बारे में। तो लोक साहित्य में ऐसे साहित्य आते हैं जो भक्ति काल के पूर्व के साहित्य हैं। आदिकाल के अंतिम समय में लोक समाज में जो रचनाएं थीं वे लोक साहित्य के अंतर्गत आती हैं। इसके अलावा भी आपको आदिकाल की कोई जानकारी पता हो तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। हिंदी के सभी वीडियो देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जाकर आप देख सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।